Hello everyone, welcome back again बेटा। तो आज हम डिस्कस करेंगे आपके एक्सरसाइज 3.5। 3.5 में बेसिकली क्या है बच्चे, how to find a square root of a decimal number, how to find a square root of decimal number. So आपके पास फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट हम कर रहे हैं। फर्स्ट क्वेश्चन फर्स्ट पार्ट में क्या है, 7.29, you have to find the square root of this number. जो आपका प्रोसीजर था बिल्कुल सेम रहेगा। यहाँ पे क्या है बच्चे, सबसे पहले पेयर बनाओगे, जो नंबर यहाँ रहेगा वही नंबर यहाँ पे। सो टू टू ज़ार फोर, राइट, यहाँ से कितना आ गया 3, ठीक है। पेयर वाले डिजिट एज इट इज उतारोगे, टू प्लस टू क्या बन गया 4। अब इसके बाद क्या है, डेसिमल है ना 7 के बाद, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फर्स्ट डिजिट के बाद डेसिमल, जितनी डिजिट के बाद डेसिमल है, ठीक है। अब यहाँ पे जो नंबर आएगा वही नंबर यहाँ पे, सपोज मैंने लिखा यहाँ पे क्या है 9, तो सेवन सेवन ज़ार forty nine and three three ज़ार नाइन। थ्री से करूँगी तो बहुत छोटी सी टर्म आएगी जो कि हो सकता है ना हो कम्प्लीटली डिवाइड, तो मैंने यहाँ पे क्या लिया 9, यहाँ पे भी क्या आ जाएगा 9। 49 को किससे मल्टीप्लाई करूँगी 9 से, तो हमने देखा जब मैं इसको इससे मल्टीप्लाई करूँगी तो क्या आएगा same number, right. So square root of 7.29 क्या आ गया यहाँ से 2.9, सॉरी सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन होता है तो 7 आएगा यहाँ पे, सेवन सेवन ज़ार फोर्टी नाइन होता है तो यहाँ पे आ गया 2.7, यहाँ पे क्या आ गया 2.7, क्लियर। अब आते हैं बिना टाइम वेस्ट किए आपके नेक्स्ट पार्ट पे। नेक्स्ट पार्ट में देखो क्या कह रहे हैं। नेक्स्ट पार्ट की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट पार्ट में आपके पास क्वेश्चन सेम है, सिर्फ स्टेटमेंट चेंज है, मतलब करना आपने यही है लेकिन क्या करना है, वर्ड्स डिजिट आपकी क्या है चेंज है। तो देखो कैसे आएगा part number second. So part number second क्या कह रहा है, पार्ट नंबर सेकंड में आपके पास क्या स्टेटमेंट है, ध्यान से देखना, 16.81। सो सबसे पहले आप पेयर बनाओगे, यहाँ से भी पेयर बन गया, यहाँ से भी पेयर बन गया, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन, राइट, तो यहाँ से बचा 0, यहाँ से आ गया 81। 4 एंड 4 प्लस करोगे 8, जो नंबर यहाँ आएगा सेम नंबर यहाँ पे, क्योंकि 16 के बाद क्या है डेसिमल, और 16 आपका डिवाइड हो चुका है तो यहाँ क्या लग गया डेसिमल, यहाँ पे भी 1, यहाँ पे भी 1, क्या आ गया 81। So square root of 16.81 is 4.1, right. Next part, part number 3, 156.25, part number 3, 156.25। तो क्या करोगे बच्चे, यहाँ से पेयर बनाना शुरू करोगे ऐसे, फिर क्या आएगा यहाँ से देखो वन वन ज़ा वन, ठीक है, यहाँ से क्या आ गया fifty six, one plus one two, जो नंबर यहाँ आएगा वही नंबर यहाँ पे, ठीक है। अभी देखो 56 के बाद डेसिमल है तो इसको डिवाइड करने के बाद आप डेसिमल लगाओगे। ट्वेंटी टू टू ज़ार forty four, twenty three three ज़ार forty nine, four sixty nine, जो कि ग्रेटर हो जाएगा 56 से। तो यहाँ पे बना six minus four, it means two, six में से फोर गया टू, फाइव में से फोर गया वन, यहाँ से क्या आ गया टू फाइव, ठीक है। फिर इन दोनों को क्या करोगे प्लस, क्योंकि अब ये डिवाइड हो चुका है तो यहाँ क्या लग जाएगा decimal, twenty two plus two twenty four. जो नंबर यहाँ आएगा वही नंबर यहाँ पे, मैंने मेरे को कैसे पता चला फाइव आएगा, क्योंकि लास्ट वाला डिजिट क्या है फाइव, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो जब मैंने इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो कम्प्लीटली डिविजिबल है, तो यहाँ से आ गया square root of one five six point two five is twelve point five, square root of this number is twelve point five. Next देखो हमारे पास क्या है, पार्ट नंबर फोर, सेम आपके पार्ट्स हैं, सेम मेथड से आपने करने। देखो यहाँ पे part number four, nine point three zero two five, pair बनाओ, बन गया पेयर। यहाँ से देखो थ्री थ्री ज़ार नाइन, राइट, यहाँ से बचा ज़ीरो, यहाँ से नेक्स्ट डिजिट आई thirty, three plus three six. जो भी आप नंबर लोगे वो क्या होगा, इससे ग्रेटर होगा, तो यहाँ भी ज़ीरो और यहाँ भी ये डेसिमल लग जाएगा, यहाँ भी ज़ीरो, ठीक है। नेक्स्ट पेयर उतारा, क्योंकि नेक्स्ट पेयर उतारोगे तो ज़ीरो लगेगी ही लगेगी। तो देखो यहाँ से सिक्सटी को ज़ीरो से मल्टीप्लाई करोगे ज़ीरो आ जाएगा, तो ज़ीरो को सोल्व करोगे तो वही थर्टी बचेगा, तो उससे तो कुछ होगा नहीं। अब देखो यहाँ पे फाइव, यहाँ पे भी फाइव, तो कितना बना थ्री ज़ीरो टू फाइव, ठीक है। तो यहाँ से बना nine point three zero two five का square root three point zero five, कितना बना three point zero five. Next part, part number five, twenty nine point one six, pair बनाया, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, फाइव फाइव ज़ार ट्वेंटी फाइव, तो यहाँ से कितना बचा फोर, यहाँ से आ गया पेयर में सिक्सटीन, यहाँ क्या लग गया decimal, five and five ten, जो नंबर यहाँ आएगा वही नंबर यहाँ, फोर फोर ज़ार सिक्सटीन एंड फोर वन ज़ार four, so square root of twenty nine point one six is five point four, कितना आ गया यहाँ से five point four. Next part, part number six, three point six one, pair बनाया, ठीक है, टू टू ज़ार फोर ग्रेटर हो जाएगा, सो वन वन ज़ार वन, यहाँ से आ गया टू, यहाँ से आ गया सिक्स और वन, इसके बाद डेसिमल है तो यहाँ क्या लग गया decimal, one and one two, जो नंबर यहाँ आएगा वही नंबर यहाँ, नाइन नाइन ज़ार एटी वन, कैरी कर गया एट, नाइन और एट, नाइन टू ज़ार एटीन और एटीन और eight twenty six. So square root of three point six one is one point nine. ठीक है, तो ये था बेटा how to find square root of a decimal number. Next question में आपको क्या दिया है, find the square root of, ध्यान से देखना बच्चे नेक्स्ट क्वेश्चन, इसने बोला find the square root of three three six four. तो सबसे पहले जो उसने बोला वही काम करेंगे, इसका क्या निकालेंगे स्क्वायर रूट, कैसे, यूजिंग डिवीजन मेथड। जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, फाइव फाइव से ट्वेंटी फाइव, राइट, तो यहाँ से मेरे पास बचा एट, यहाँ से पूरा पेयर उतरेगा, कितना आ गया sixty four, five and five ten, जो नंबर यहाँ वही नंबर यहाँ, यहाँ पे भी एट, यहाँ पे भी एट, तो कितना आ गया eight sixty four. So square root of three three six four is fifty eight. Now उसने बोला इन हैंड्स, और इस तरीके से सोल्व करो किसको, एक्सप्रेशन आपको दिया हुआ है, this plus this plus this, ठीक है। आप ध्यान से देखो, इसका डेसिमल जब मैं रिमूव करूंगी तो यहाँ पे मेरे पास वैल्यू आएगी three three six four by ten thousand, ठीक है, प्लस जब इसका डेसिमल रिमूव करूंगी तो यहाँ वैल्यू मेरे पास क्या बनेगी बाय में हंड्रेड, इसका डेसिमल जब रिमूव करूंगी तो बाय में कितनी जीरो आ जाएंगी six, one two three four five six. तो जब भी आप देखो इसका मतलब क्या है, न्यूमरेटर का भी स्क्वायर रूट और डिनोमिनेटर का भी स्क्वायर रूट, तो न्यूमरेटर का स्क्वायर रूट करोगे तो कितना आया फिफ्टी एट, और जब डिनोमिनेटर का स्क्वायर रूट करोगे तो कितनी zero, one two three four, four zero है, ठीक है, तो उसकी आधी रह जाएंगी यानी कि टू, कितना बन गया हंड्रेड प्लस सेम यहाँ पे फिफ्टी एट, टू जीरोज हैं तो कितनी रह जाएंगी वन, यहाँ पे कितनी जीरोज है सिक्स, तो यहाँ पे कितनी रह जाएंगी बच्चे थ्री, ये फिफ्टी एट और यहाँ पे थ्री, ठीक है। तो ये बन गया मेरे पास, यहाँ से अगर मैं इसको सोल्व करूँ zero point five eight plus five point eight plus zero point zero five eight कर दो add, so zero point zero five eight, five point eight in zero point five eight, तो ये बना eight, five and eight thirteen, eight और one nine, nine and five fourteen, one, so six point four three eight will be your answer, ठीक है, ये आपका क्या हो जाएगा आंसर। तो ये थी बच्चे आपकी exercise 3.5। I hope it is clear to everyone and if you like it then please share and subscribe. Thank you so much.